हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किचन बनाने के लिए आपको कितना जगह चाहिए। यानी कि अगर आप एक किचन बना रहे हैं तो उसमें उसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी होनी चाहिए। उसमें जो हम Platform बनाते हैं जिस पर कुकिंग से रिलेटेड अपना मटेरियल रखते हैं, उसकी क्या हाइट होनी चाहिए। आज के इस वीडियो में टोटल हम प्रैक्टिकल Knowledge के बारे में बात करेंगे। साइट पर जाकर देखेंगे कि यहाँ जो किचन बनाया जा रहा है उसकी क्या साइज है और उसमें उसमें क्या-क्या चीज़ें यूज़ हो रही हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं, construction से रिलेटेड ऐसे ही informative and practical knowledge video देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है कि यहाँ पर एक कंप्लीट किचन का काम हो चुका है, यानी कि आपको जो Brickwork है, plaster, paint, tile work, plumbing, everything यहाँ पर जो है कंप्लीट हो गया है और बस किचन अब स्टार्ट होने की देरी है। किचन का जो भी काम है वो कंप्लीट हो चुका है और ये हमारे एक क्लाइंट का है। तो यहाँ पर जो हमें हमने जो किचन बनाया है उसकी जो लंबाई रखी है वो 10 फीट रखी है और जो चौड़ाई रखी है वो 8 फीट रखी है। अगर एक स्टैंडर्ड साइज की बात करें तो आप कम से कम 80 से 100 स्क्वायर फुट तक का ही किचन बनाएं जो न बहुत बड़ा होगा न बहुत छोटा होगा। यहाँ पर जो किचन बनाया गया है वो 8 फीट फाइव बाई 10 फीट का बनाया गया है। 8 फीट इसकी चौड़ाई है और लंबाई जो है इसकी 10 फीट रखी गई है। इस 8 फीट बाई 10 फीट में प्रॉपर किचन में जो भी मटेरियल रखे जाते हैं कुकिंग से रिलेटेड, उन सारी चीज़ों का इंतज़ाम किया गया है। और नीचे भी दोस्तों एक प्रॉपर Platform बनाकर दिया गया है हैवीज मटेरियल को रखने के लिए, रेफ्रिजरेटर रखने के लिए भी यहाँ पर स्पेस दिया गया है। और यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं कि वेंटिलेशन के लिए भी एक प्रॉपर साढ़े तीन फीट बाई पाँच फीट का विंडो भी रखा गया है। तो दोस्तों, अगर आप भी कोई किचन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप कुछ इस तरीके से अपना किचन बना सकते हैं जो कि ना बहुत बड़ा और ना बहुत छोटा होगा और आपका काम आसानी से चल जाएगा। अगर हम इस, इस किचन के बारे में बात करें तो जो आपको ये लंबाई है वो 10 फीट है और जो चौड़ाई है वो 8 फीट है। जो हमने Platform बनाया है, जो आप ये Platform देख रहे हैं, इस Platform का जो हमने आरसीसी कास्टिंग करी थी, उसकी जो थिकनेस हमने दी थी वो दो इंच की दी थी। ये जो हमारा Platform है जिस पर हम कुकिंग मटेरियल रखेंगे, ये जो हमारा फिनिश फ्लोर लेवल जो आपको नीचे टाइल लगा हुआ दिख रहा है फ्लोर पे, वहाँ से इसका जो अप टॉप का जो बॉट टॉप का जो लेवल है वो तीन फीट की ऊंचाई पर है, जो कि बिल्कुल स्टैंडर्ड तरीका है। और जैसे कि आप जो देख रहे हैं कि जो हमारा Platform आगे की तरफ आया हुआ है दीवार से, ये दो फीट तक आया हुआ है। इस स्पेस में आप अच्छी तरीके से आपका जो भी मटेरियल रखना है आप रख सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और दोस्तों, जो आप जैसा कि देख रहे हैं कि प्रॉपर तरीके से टाइल का भी काम कर दिया गया है। यहाँ पर एक अच्छा क्वालिटी का सिंक भी लगा दिया गया है, जिससे कि फ्यूचर में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और पानी का जो भी वाटर आउटलेट वगैरह हैं वो सारी चीज़ों का वर्क हो गया है। तो अगर आप भी कोई किचन बनाना चाहते हैं तो उसमें आपको दो या तीन चीज़ें ही नोटिस करनी होती हैं। पहला तो बिल्कुल करेक्ट है कि आपको जो उसका लेंथ, लंबाई और चौड़ाई रखनी है वो इस, इतना तो रखें कि वो बहुत छोटा ना हो जाए। पाँच बाई पाँच फीट, छः फीट बाई छः फीट का किचन बहुत छोटा हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको नॉर्मल साइज़ बताया कि यहाँ पर जो construction कराया गया है ये आठ फीट बाई दस फीट का करवाया गया है, जो कि बिल्कुल भी एक अच्छा स्पेस दिख रहा है और ये बिल्कुल कंजेस्टेड नहीं होने वाला है। और आपको सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या नोटिस करनी है कि इस Platform के बारे में, किचन में जो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है वो ये Platform ही होता है। इस Platform को मिस्टेक तरीके से कर देने की वजह से, इस Platform को कास्ट करते समय गलती कर देने की वजह से आपका पूरा किचन जो है वो सो की आप अगर आप देखने के नज़रिए से कहें या फिर अगर आप इसको यूज़ करने के नज़रिए से कहें तो ये दोनों में, में बहुत ही नुकसानदेह हो जाता है। प्रॉब्लम ये आती है कि आप सबसे पहले इसकी हाइट जो रखेंगे वो तीन फीट रखेंगे, इसकी थिकनेस जो है वो Platform की दो दो इंच रखेंगे और दीवार से बाहर की तरफ इसको दो फीट निकालेंगे। ये स्टैंडर्ड तरीका है। अगर आप इससे ज़्यादा या कम कर सकते करेंगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए जो भी आपको बताया जा रहा है, बिल्कुल जब आप किचन बनवाएं तो आप इस तरीके के तरीके को फॉलो करें, आपको कोई भी प्रॉब्लम किचन्स में नहीं आएगी। अगर आपने कोई ऐसा किचन बनाया है जिसमें आपको किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट में उसको कमेंट करके बताएं, हम उस टॉपिक पर आपको एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे और आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए। अवेयरनेस ना होने की वजह से construction में ढेर सारी मिस्टेक करी जा रही हैं और जिसका दुष्परिणाम आपको बाद में बहुत महंगा पड़ जाता है। तो इसलिए वीडियो को शेयर करें ताकि जो लोग भी गलतियां कर रहे हैं वो फ्यूचर में गलती ना करें। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस फ्यूचर में देखना चाहते हैं इस चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। Thank you.